किसान भाइयों नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं हूं अंकुर चौधरी, आप देख रहे हैं Krishi ki Baat YouTube channel. गन्ने की समय से बुआई करने का ये बहुत एक अच्छा तरीका है, क्योंकि अभी बारिश इतनी ज़्यादा हुई है, सभी खेत गीले पड़े हैं, साथ हमारी जो क्रॉप खड़ी है, धान की जो फसल खड़ी है, उसे भी अब कटने में अभी थोड़ा सा टाइम है। तो इस तरीके से अगर जो हम अपनी गन्ने की नर्सरी तैयार करके गन्ने की बुआई करते हैं तो हमारी फसल एक तो लेट होने से बच जाती है, क्योंकि जब हम इसकी तैयारी करते हैं तो हमारी 27 से 28 दिन में प्योर नर्सरी तैयार हो जाती है, जो हमारा आगे से ही कवर होती है। तो इस तरीके से हम अपनी गन्ने की जो नर्सरी है वो तैयार करें और उसकी ट्रांसप्लांटिंग करें तो हमें बहुत बेनिफिट मिलता है। हमारे बीज की बचत होती है, साथ में हमारा जो जर्मिनेशन होता है वो जो हमारा 90% तक जर्मिनेशन हमें देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें हमारे वे स्वस्थ ही जो हमारे गन्ने होते हैं हम उसको ही लेते हैं, जो रोग रहित गन्ना होता है उसको हम अलग निकाल देते हैं। बीज की काफ़ी अच्छी बचत हो जाती है। बीज हमारा जहां पाँच कुंटल पर बीघे के हिसाब से लगता है, इसमें हमारा दो कुंटल, डेढ़ से दो कुंटल पर बीघे के हिसाब से लगता है। वो तो आपका डिस्टेंस क्या है, किस तरीके से आप बो रहे हो, उस पर भी थोड़ा बहुत डिपेंड करता है। इसमें सबसे ख़ास बात ये होती है कि हम जब इसकी तैयार नर्सरी तैयार करते हैं तो स्वस्थ पौधा ही हमें देखने को मिलता है, स्वस्थ पौधे का ही हम चुनाव करते हैं, उसमें किसी तरीका का कीट नहीं होता है। दूसरी बात, इसमें टिलिंग यानी कि जिस तरीके से हम धान की जो रोपाई करते हैं नर्सरी की, उसी तरीके से इसमें टिलिंग भी बहुत ज़्यादा बनती है। टिलिंग यानी कि गन्नों मिलीबग कैन जो होते हैं वे ज़्यादा बनते हैं और बीज की मात्रा उसमें ज़्यादा होती है। गन्ने ज़्यादा बनेंगे तो उसमें पैदावार ऑटोमेटिक ही अपने आप ज़्यादा होगी। इसमें उन्हीं गन्नों का चुनाव किया जाता है जो स्वस्थ गन्ने होते हैं, जिनमें किसी तरह का रोग नहीं होता है। जब हम उनका चुनाव करते हैं उसके बाद इनकी हम रोपाई करते हैं तो हमारे खेत में जो कीट होते हैं वो भी बहुत कम लगते हैं। तो इस तरीके से आप अपने जो है, जो समय से आप बुआई नहीं हो पा रही है गन्ने की, जैसे अब अक्टूबर की जो बुआई चल रही है, ऑटम प्लांटिंग जो चल रही है वो समय से नहीं हो पा रही है, तो आप इस तरीके से अपना सीडलिंग तैयार करके आप इसको जिस तरीके आप देख पा रहे होंगे पोटरे में भी तैयार कर सकते हैं, या आप सीडलिंग यानी कि बेड एसटीपी विधि से भी आप जो है बेड बनाकर इसकी नर्सरी तैयार करते हैं। बहुत अच्छा एक मैं कहूँगा कि बहुत अच्छा कार्य है, बहुत अच्छा आ, समय की बचत इसमें होती है, साथ के साथ हमारा जो लागत है वो भी बहुत कम हो जाती है। अगर जो आप एक अनुमान लगाएं तो इसमें आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो इस तरीके से आप अपनी जो खेत की तैयारी अभी नहीं हो पा रही है या आपकी ले, बुआई लेट हो रही है, तो इस तरीके से आप अपनी जो है नर्सरी तैयार करके बुआई कर सकते हैं। इस पर आपको अगर प्रॉपर वीडियो चाहिए कि किस तरीके से हमें इसकी बर्ड्स की कटिंग करनी है, बीज का चुनाव कैसे करना है, तो वो वीडियो हम आपके लिए डाल देंगे। तो दोस्तों ऐसे आप इस तरीके से आप अपनी जो है नर्सरी तैयार करके गन्ने की समय से बुआई कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।